हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों को हैप्पी न्यू ईयर 2023। और उम्मीद करता हूँ कि जिन लोगों का सिलेक्शन 2022 या 2021, 2020, 2019 में नहीं हो पाया, उन लोगों का भी सिलेक्शन 2023 में हो जाएगा। क्योंकि ऐसा है कि एसएससी का इस समय का जो पैटर्न चल रहा है वो सबसे फास्ट भी है, और दूसरी बात यह है कि वैकेंसी भी अभी तक इतनी ज़्यादा नहीं आई है। तो आप लोगों पर है कि आप लोग सीरियसली लेते हैं या फिर इसको ऐसे ही गंवा देते हैं। और वैसे तो इतनी बेरोज़गारी और इतनी समस्याएं हैं, तो आप लोगों को सीरियसली ही लेना चाहिए बातों को और सही ढंग से पढ़ाई करनी चाहिए। आज का वीडियो मैं इस टॉपिक पे बना रहा हूँ कि आप लोगों का डेली रूटीन क्या होना चाहिए। जिन लोगों को CGL 2023 के प्रीलिम्स की तैयारी करनी है, ख़ास तौर पर उनके लिए वीडियो है, क्योंकि 2022 वालों का तो प्रीलिम्स हो गया है। उन लोगों के लिए भी अगर वो लोग चाहें तो, क्योंकि प्रीलिम्स का और मेंस का अब तो सेम पैटर्न हो गया है, तो अगर सेम पैटर्न है तो अगर सेम तरीके से पढ़ाई करना चाहो तो आप वो भी कर सकते हो। तो फिर बात करते हैं कि मॉर्निंग में कितने बजे उठना है। सबसे पहला अगर क्वेश्चन ये है, बहुत सारे लोग बोलेंगे कि 3 बजे उठ जाओ, 4 बजे उठ जाओ। आप खुद ही सोच सकते हो, 6 बजे, 7 बजे से 8 बजे तक लोग उठते हैं। लेकिन अगर आप ये समझोगे कि 8 बजे लोग उठते हैं, उनका काम चल रहा है तो मैं भी उठूँगा, ऐसा नहीं है। आप एस्पिरेंट हो और लोग की कंडीशन आपकी कंडीशन में अंतर है, तो इसलिए आपको क्या करना है, आपको थोड़ा जल्दी उठना है। तो 5-6 बजे तक उठ जाओ तो ठीक है। इसके बाद में 8 बजे तो एक थ्रेशोल्ड है, वो तो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन अगर कुछ लोग तो ऐसे ऐसे हमने देखे हैं, जब हम तैयारी करते थे तो मेरे साथ मेरे बगल के रूम में 10 बजे उठते थे, 11 बजे उठते थे। जिस समय पर हम अपनी पढ़ाई थोड़ी बहुत घंटा दो घंटा कर चुके होते थे, उस समय पर वो एक बार उठ के जाते थे, फिर सोते थे। और जब हम अच्छी खासी पढ़ाई कर चुकते थे तब वो लोग उठते थे, प्रॉपर ढंग से उठते थे। हम लोगों का जब खाना बनता था तब उन लोगों की चाय और मंजन होता था, तो उतना भी लेट नहीं करना है। 6 बजे मुझे लगता है कि उठने में किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम भी खुद 6 बजे उठ जाते हैं इस समय पर। पहले नहीं उठते थे, 7 बजे उठते थे। लेकिन एक आदत बनाओ कि ज़्यादा लेट ना हो, और उठने के बाद में अपना फ्रेश व्रेश हुए, जो भी प्रक्रिया रहती है उसके बाद में आप पढ़ाई करो। मुझे लगता है कि सुबह के टाइम पर याद करने वाला ज़्यादा सही रहता है। रज़ाई में बैठे हो आराम से याद कर लो। अभी कुर्सी मेज़ पर बैठने में अगर मॉक देना हो पड़ जाए या फिर बैठ के पढ़ना हो तो थोड़ा दिक्कत रहती है। जैसे मैथ है उसमें पेन कॉपी हर चीज़ की ज़रूरत रहती है, लेकिन जीएस में इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं रहती है। तो मुझे लगता है कि सुबह के टाइम पे जीएस ही पढ़ो ज़्यादा सही है, क्योंकि उतना कहने को तो कुछ भी कोई बोल सकता है, लेकिन उतना बन नहीं पाता है। तो इसलिए घंटा दो घंटा जीएस पढ़ लो। 6 से मान लो उठे, 6:30 से 8:30 बजे तक आराम से जीएस पढ़ लो। उसमें जीएस के साथ साथ थ्योरेटिकल भी पढ़ लो और वन वर्ड टाइप वाले जो आंसर रहते हैं वो पढ़ लो, या फिर कुछ करंट अफेयर्स भी पढ़ लो। डेली करंट अफेयर्स वैसे पढ़ना सही नहीं है, लेकिन अगर पढ़ते रहोगे तो वो आपका जब मंथली या वीकली जब आप उसको रिवाइज़ करोगे तो वो आपका फ़ायदा करेगा। फिर उसके बाद में साढ़े आठ से साढ़े नौ या नौ बजे तक आप नाश्ता और ये सब चीज़ें भी कर सकते हो, चाय नाश्ता ये सब करोगे। अगर बाहर रह रहे हो तो आपको बनाना भी पड़ता है तो टाइम तो लगता ही है। और उसके साथ कोशिश करो नाश्ते के साथ न्यूज़पेपर भी पढ़ लो। अगर आपने करंट अफेयर्स उसके पहले नहीं पढ़ा, उसके पहले ना ही पढ़ो, करंट अफेयर्स नाश्ते के साथ ही रखोगे, क्योंकि मोबाइल तो छूटना है नहीं हाथ से। तो न्यूज़पेपर, क्योंकि अब क्या है डिजिटल ज़्यादा चीज़ें हो गई, पहले न्यूज़पेपर हम लोग ख़रीदते थे, क्योंकि उस समय पर क्या था कि आ गया था जियो, लेकिन हम लोग जियो इसलिए नहीं ले रहे थे कि टाइम वेस्ट होगा ज़्यादा। तो 2017 मतलब 16 में आया है, फिर 17-18 तक हम लोगों ने जियो नहीं लिया, दूसरे के वाईफाई से यूज़ करते रहे। और एक घंटे में नाश्ता और ये सब कर लो, उसके बाद में आप ब्रेक ले लो। ऐसा नहीं है कि लगातार पढ़ते रहो, बोर हो जाओ, मन भी नहीं लगे और ऐसा लगने लगे कि क्या मतलब है एसएससी करने का, इससे क्या फ़ायदा, इतना पढ़ाई करना पड़ रहा है। थोड़ा ब्रेक ले लोगे, फ्रेश हो जाओगे। और उसके बाद में मान लो साढ़े नौ बजे तक या दस बजे तक आप फ्रेश हो गए। फिर उसके बाद में आप मैथ पढ़िए, क्योंकि सुबह के टाइम पर क्या रहता है, एनर्जी सबसे ज़्यादा रहती है और एनर्जी होगी तो आप पढ़ पाओगे अच्छी तरीके से। उस समय पर आप मैथ पढ़िए, मेरे अकॉर्डिंग मैं तो यही करता था। बारह बजे तक पढ़ लिया मैथ। मैथ में क्या है कि जैसे आप ज्योमेट्री चल रही है, आपका टॉपिक जो चल रहा हो, ट्रिग्नोमेट्री चल, उसके सवाल लगाने हैं, जिस भी तरीके से जिसके भी लेक्चर ऑनलाइन लेना हो, ऑफलाइन जैसे भी करते हो, ये हम उस उन लोगों के लिए बता रहे हैं जो नॉन वर्किंग है और सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। कोचिंग का है तो उसके लिए आपको थोड़ा बहुत शेड्यूल इधर उधर करना पड़ेगा। और वैसे भी अगर कोचिंग में आप पढ़ते हैं तो वहाँ पर सारे सब्जेक्ट का रहता है, तो वो लोग आपको टाइम टेबल बताएंगे, वो लोग आपको होमवर्क देंगे, तो आपको कोई दिक्कत होगी नहीं वैसे। फिर उसके बाद में आप थोड़ा थक जाओगे, मैथ लगाने के बाद थक गए तो मोबाइल तो आपको छूटना नहीं है। मोबाइल उठाया और इंग्लिश की क्विज लगाने लग गए, सबसे मस्त तरीका। या फिर आप जो जीएस सुबह पढ़े थे उसकी क्विज लगाने चल गए। उससे क्या होगा कि आपकी तैयारी भी होती रहेगी, आपका मोबाइल भी हाथ में रहेगा और बीच में अगर व्हाट्सएप फेसबुक पर कोई मैसेज भी आ जाएगा, कमेंट भी आ जाएगा तो उसका रिप्लाई भी हो जाएगा, पढ़ाई भी होती रहेगी। क्योंकि ये सब कहने की बातें हैं ज़्यादा कि मोबाइल छोड़ दो, व्हाट्सएप बंद कर दो, कर नहीं पाता है कोई। एक सोशल मीडिया छोड़ दोगे लेकिन सारी तो नहीं छोड़ सकते हो। हाँ छोड़ सकते हो, मतलब छोड़ना थोड़ा टफ रहता है। तो ये इंग्लिश की क्विज हो गई। फिर उसके बाद साढ़े बारह बज गया, अपना नहाना खाना, कुछ लोग तो खाना बनाते भी होंगे तो उन लोगों को थोड़ा टाइम लगेगा। तो अपना प्रॉपर देखो, खाना सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, खाने के लिए ही आप सब कुछ कर रहे हो, पढ़ाई लिखाई नौकरी जो भी करने के लिए कर रहे हो, तो खाना तो कम से कम अच्छा होना चाहिए। और खाना बनाने में भी ऐसा नहीं कि थोड़ा बना लिया ख़त्म कर दिया, अच्छे से बनाओ, अच्छा खाओ।
वरना खाना नहीं खाओगे तो फिर सही हेल्थ पर आएगा इसका इफ़ेक्ट। और खाना खाने के बाद थोड़ा टहल घूम लो, क्योंकि मैंने ऐसी ये गलती की थी तो उसके वजह से क्या हुआ कि खाना खाने के बाद भी पढ़ने लग गए, या फिर मैंने क्या किया था कि एक कोचिंग एक्स्ट्रा लगवा ली थी इंग्लिश की, फ़ायदा भी उससे कुछ नहीं हुआ और हेल्थ में इतना इफ़ेक्ट पड़ता है उससे खाना खाने के बाद बैठने से कि आपका वेट ही बढ़ता है। और मेरा वेट जानते हो बढ़ गया काफ़ी ज़्यादा, और एक बार बढ़ता है तो फिर बढ़ता चला जाता है, पहले नहीं बढ़ेगा बढ़ेगा, लेकिन जिस दिन बढ़ना स्टार्ट होगा बढ़ता चला जाएगा, फिर आप घटा नहीं पाओगे। घूम फिर के आए, उसके बाद में आपका देखिए जीएस हो गई, मैथ हो गई, अब इंग्लिश पकड़ो, क्योंकि जनरली क्या होता है खाना खाने के बाद हल्की हल्की नींद लगेगी। अगर आप सो जाओगे तो तीन चार घंटे गए, सोना भी है तो एक दो घंटे सो लो, लेकिन अलार्म लगाओ दुनिया भर का, फिर उसमें नींद भी नहीं पूरी होगी। इसके लिए आपको सोना थोड़ा ज़्यादा है तो आप वो रात को टाइम निकाल लो, वो ज़्यादा सही रहेगा। इसके लिए आप इंग्लिश पढ़ो, और इंग्लिश में क्या है कि वो सब हम बुक लिस्ट बना देंगे कि कौन सी बुक से क्या पढ़ना है, वो हम अगले वीडियो में बना देंगे। दो से चार इंग्लिश पढ़ लिया, उसके बाद में चार साढ़े चार चाय वाय ये भी है थोड़ा बहुत अपना व्हाट्सएप इंस्टाग्राम जो भी चलाना वो चला लिया। साढ़े चार से पाँच आप क्या करिए कि मैथ के फार्मूले या फिर मैथ के क्विजेस भी कर सकते हो, क्योंकि मैथ के भी छोटे छोटे जो कैलकुलेटिव क्वेश्चंस रहते हैं तो उसको आप क्विज से ही हैंडल कर पाओगे। अगर क्विज आप जल्दी पाँच मिनट में मान लो पाँच क्वेश्चन तो अगर कर पा रहे हो तो जान लो आपकी स्पीड अच्छी है, तो लाइट भी हो जाएगा माहौल और बोर भी नहीं होगे और थोड़ा मोबाइल भी यूज़ कर लोगे और थोड़ा फ़ायदा भी हो जाएगा। फिर उसके बाद में थर्ड टॉपिक आपका बचता है, देखिए इंग्लिश हो गई, मैथ हो गई, जीएस हो गई, फिर बचता है रीजनिंग। रीजनिंग बहुत टफ नहीं है, लेकिन अगर रीजनिंग को छोड़ रहे हो तो भी गलती है, क्योंकि अब तो प्रीलिम्स और मेंस दोनों में इंग्लिश आने वाली है। और जीएस को भी हल्के में लो रहे हो तो भी गलत कर रहे हो, क्योंकि हम लोग जीएस में गल हल्के में लिए तो थोड़ा घाटा भी हुआ, टाइम लग गया, लेकिन हो गया। लेकिन अगर इस समय पर कहा जाए कि जीएस को बिल्कुल छोड़ने से होगा सिलेक्शन कि नहीं, तो मैं तो गारंटी नहीं दे सकता कि हो जाएगा, क्योंकि जीएस भी अब मेंस का पार्ट बन गया है। तो घंटे भर मैं रीजनिंग पढ़ लीजिए। रीजनिंग के लिए वैसे कुछ नहीं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठाइए, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, और अगर कहीं से प्रिंट मिल जाए तो प्रिंट कर लो, ज़्यादा सही है। अगर कोई बुक भी ठीक लगे वो कर लो तो बन जाएगा बढ़िया, क्योंकि रीजनिंग का क्या है कि बहुत कुछ नहीं करना है, लेकिन इतना भी कम नहीं करना कि सिलेक्शन ना हो। फिर थोड़ी देर घूमिए टहलिए, आपका जो लाइफ का ऐसा नहीं है कि आपको केवल पढ़ते रहना, क्योंकि लाइफ में बहुत सारी और चीज़ें हैं। तो नौकरी लगने के बाद में भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लगने के पहले भी बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे आपकी हॉबी है, कोई पेंटिंग बनाना है, किसी की मूवी देखना है, किसी की नॉवेल पढ़ना है, या फिर किसी को घूमना है, किसी को कोई वेब सीरीज़ देखना है, ये सारी चीज़ें भी आप कर सकते हो उसी के साथ साथ। ये कर लो, उसके बाद में थोड़ा फिर से पढ़ाई पे आ जाओ। फिर आप क्या कर सकते हो, जैसे जीएस का जो टॉपिक पढ़े हो उसकी क्विज कर लो। मतलब क्विज इसलिए हम बोल रहे हैं क्योंकि बीच बीच में आपको मोबाइल का भी यूज होता रहेगा और बीच बीच में पढ़ाई का भी चलता रहेगा। और क्विज करने से थोड़ा क्वेश्चन दिमाग में आते भी रहते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन आप पढ़े होंगे नहीं आएगा, लेकिन आपने अगर क्विज में क्लिक किया है तो वो एक बार तुम्हारे सबकॉन्शियस माइंड में घुस जाएगा, तो अच्छा रहेगा उसके लिए। और फिर उसके बाद में इतना हो गया, मतलब आज सारे टॉपिक पूरे हो गए। फिर आपको क्या करना है, एक मॉक लगाना है डेली। डेली अगर आप मॉक लगाओगे, जैसे मैंने 2017 में गलती की, मॉक नहीं लगाया, सारी तैयारी कर ली, फिर भी सिलेक्शन नहीं हुआ। तो आप अगर मॉक लगाते रहोगे डेली का डेली एक, और फिर उसके बाद में उसकी एनालिसिस करते रहोगे प्रॉपर वे में, तो ये आपके लिए लॉन्ग टाइम बहुत बेनिफिट होगा। आप अभी से ही अंदाज़ा लगाने लग जाओगे, मतलब आपकी तैयारी स्टार्ट हुई और अभी से अंदाज़ा लगाने लग गए कि कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं, क्योंकि पैटर्न और क्वेश्चन लगभग सेम होते हैं और सिर्फ आपको टाइम मैनेज करना पड़ता है। मॉक लगा लिया, मान लो एक घंटे का है, आठ से नौ, फिर थोड़ा घूमे उमे और फिर उसके बाद में उसकी एनालिसिस करने लग गए। एनालिसिस सबसे ज़रूरी है, क्योंकि एनालिसिस करोगे तभी बहुत सारी चीज़ों का आइडिया लग जाएगा। ऐसे करते रहोगे, एनालिसिस नहीं करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। नौ बज गया ऐसे एनालिसिस किए, देखिए एनालिसिस अगर आपका पेपर एक घंटे का तो एनालिसिस लगे, एनालिसिस करने में लगेगा दो ढाई घंटा। फिर उसके बाद में खाना बनाया या बना बनाया मिल गया, खाया, सो गए बारह बजे तक, क्योंकि बारह बजे अगर नहीं सोओगे तो सुबह उठ नहीं पाओगे। तो आपको क्या करना है, लाइफ में बैलेंस बनाना है, हेल्थ भी बची रहे, तैयारी भी हो जाए, टाइम भी उतना ही रहेगा क्योंकि सबके पास वही है, और फेसबुक इंस्टा पर से भी बिल्कुल संन्यास नहीं लेना होगा, सब कुछ आप करते रहोगे, हर एक चीज़ करते रहोगे और आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। अगर इस तरीके से आप अपना टाइम देखो, सबसे मेन चीज़ है टाइम वेस्ट ना करना। टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करिए। टाइम को वेस्ट भी करना है तो प्रॉपर तरीके से करो। जैसे टाइम को अगर जैसे मोबाइल में भी, जैसे मोबाइल में टाइम वेस्ट ही होता है तो आप क्या करो, क्विज लगा लो, इस टाइप का कोई काम कर लो। नहीं कुछ है तो कोरा पर कुछ पढ़ रहे हो, मतलब इंग्लिश का कॉम्प्रहेंशन पढ़ रहे हो, नहीं कुछ है तो फिर वोकेबलरी पढ़ रहे हो, वो नहीं है तो फार्मूला देख रहे हो और इंग्लिश की कोई वेब सीरीज़ देख रहे हो। इस टाइप की चीज़ें करोगे तो आपका एनहेंसमेंट होगा, आपकी पर्सनैलिटी में भी, आपके नॉलेज में भी, आपका अम्यूज़मेंट भी होगा, हर सारी चीज़ें भी होंगी और आपका कोई घाटा भी नहीं होगा। आंखों पर भी इफेक्ट नहीं आना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा देखोगे तो आंखें ख़राब हो जाएंगी। तो आपको हम अगला वीडियो बनाएंगे आपकी बुक लिस्ट पर कि मैंने क्या-क्या बुक पढ़ी उस पर, और भी जो चीज़ें होंगी उस पर। तो फिर ठीक है, अगर आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लो। धन्यवाद। अगर अभी तक देख रहे हो तो मैं आपको बेस्ट ऑफ लक बोलता हूँ। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हो तो इसका मतलब आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा, क्योंकि आप में पेशेंस है। पेशेंस सबसे ज़रूरी चीज़ है। और अगर कोई यहाँ तक पहुँच गया हो कमेंट करना, ठीक है। नमस्कार।